वेलकम बैक फ्रेंड्स, ये हमारी video number four class tenth information technology यानी कि IT के लिए। और हम डिस्कस कर रहे थे unit number one digitaldocumentation को। और इस यूनिट की प्रीवियस वीडियोस में हमने देखा था आपका कैसे हम ड्राइंग ऑब्जेक्ट्स को क्रिएट करते हैं। और अगर आपने प्रीवियस वीडियोस नहीं देखी हैं, उनके notes आपके पास नहीं हैं, तो पूरी जो playlist है उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा, वहाँ पे आप चेक कर सकते हैं। और इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं templates को, कि templates को कैसे क्रिएट करते हैं, कैसे उनको हम यूज़ कर सकते हैं अपने डॉक्यूमेंट में। और इस वीडियो के जो notes हैं, जो क्वेश्चन आंसर्स हैं, वो भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेंगे। तो स्टार्ट करते हैं। इस वीडियो के लिए टॉपिक हमारा है templates. तो templates देखिए सबसे पहले होते क्या हैं। टेम्पलेट सिंपली आपकी एक प्री डिफाइंड फाइल होती है या प्री डिफाइंड आपका पेजेस होते हैं जिसमें हम ऑलरेडी फॉर्मेटिंग कर चुके होते हैं। यानी कि मान लीजिए आपका एक पेज है, उसमें आपने बॉर्डर सेट किया है, बैकग्राउंड कलर सेट किया है, या कोई लोगो उसके अंदर है, या कुछ और डॉक्यूमेंट है, एंड आप चाहते हैं कि जब भी आप एक नया डॉक्यूमेंट क्रिएट करें तो ऐसा ही पेज आपका ऑटोमेटिकली आ जाए। तो इस पेज को क्यों ना हम एक सेपरेट फाइल को की तरह स्टोर कर लें जिसको हम टेम्पलेट कहते हैं। क्योंकि जब भी आप एक नई फाइल को क्रिएट करेंगे तो जो ओल्ड आपका टेम्पलेट है या ओल्ड फाइल है वो खुद ही को यहाँ पे कॉपी कर लेती है। तो वैसे आपका जो यहाँ पे हमारा सॉफ्टवेयर है ओपन ऑफिस राइटर, इसके अंदर ऑलरेडी यहाँ पे कुछ टेम्पलेट पहले से होते हैं। तो सबसे पहले देखते हैं, सबसे पहले आप क्लिक करेंगे फाइल में और यहाँ पे देखिए न्यू के ऑप्शन में आप यहाँ पे टेक्स्ट डॉक्यूमेंट हो, स्प्रेडशीट हो, इन सभी को क्रिएट कर सकते हैं। एंड लास्ट में आपको ऑप्शन मिलता है templates एंड डॉक्यूमेंट का। तो इस पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पे डॉक्यूमेंट का ऑप्शन है जिसमें इतने सारे आपको ऑप्शंस मिलेंगे। इसके अलावा templates यहाँ पे हैं। अब यहाँ पे माई टेम्पलेट है जिसमें अभी हम टेम्पलेट क्रिएट करेंगे तो वो यहाँ पे आएगा। इसके अलावा यहाँ पे प्रेजेंटेशंस के लिए templates हैं या प्री डिफाइंड फाइल्स हैं काफ़ी सारी। तो इस तरीके से हम यहाँ पे वर्क करते हैं, यानी कि इनको हम यूज़ कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल अगर मैं यहाँ पे एक टेम्पलेट को यूज़ करूँ, चलिए एक टेम्पलेट हम लोग यहाँ पे देखते हैं। फॉर एग्जांपल फॉरेस्ट यहाँ पे एक टेम्पलेट है ऑलरेडी, तो इसको मैंने यहाँ पे ओपन किया सेलेक्ट करके। तो देखिए इस तरीके से ये जो फॉरेस्ट है तो इसमें देखिए ऑलरेडी ये पहले से सेट है, मैंने यहाँ पे कोई सेटिंग नहीं करी है, तो इसी को हम एक टेम्पलेट बोल देते हैं। तो अपना टेम्पलेट हम कैसे क्रिएट करते हैं, फॉर एग्जांपल हम यहाँ पे इसी पेज में एक टेम्पलेट क्रिएट हम करने वाले हैं, तो इसमें चलिए कुछ हम डेटा लिख देते हैं। फॉर एग्जांपल इसमें मैं लिख देता हूँ यूनिट वन एंड साथ ही में इसमें मैं लिख देता हूँ digitaldocumentation, digitaldocumentation and then इसमें कुछ डेटा हम लिख देते हैं। फॉर एग्जांपल जो हमारे यहाँ पे टॉपिक्स हैं इनको मैं लिख देता हूँ। जैसे आपका स्टाइल्स हमने यहाँ पे देखा, स्टाइल्स के अलावा हमने इमेजेस के साथ यहाँ पे वर्क किया, इसके अलावा ड्राइंग ऑब्जेक्ट्स हमने यहाँ पे देखे, और इस वीडियो में हम templates यहाँ पे देखने वाले हैं। और आगे हम देखेंगे टीओसी यानी कि टेबल ऑफ कंटेंट एंड आपका मेल मर्ज। तो मान लीजिए जब भी हमें कोई नया डॉक्यूमेंट बनाना चाहते हैं तो हम चाहते हैं ये जो डेटा है ये ऑलरेडी उसमें रहे, यानी कि एज अ टेम्पलेट हमको यहाँ पे मिले। तो इसमें कुछ और चेंजेज हम कर देते हैं। फॉर एग्जांपल इसमें मैं कलर यहाँ पे लगा देता हूँ, या अगर आप यहाँ पे फॉर एग्जांपल फॉर्मेट में जाते हैं, पेज में जाते हैं, तो चलिए हम यहाँ पे पेज का जो बैकग्राउंड है इसमें भी हम कुछ कलर यहाँ पे यूज़ कर लेते हैं। फॉर एग्जांपल ये कलर हम यहाँ पे लगा देते हैं सियान नाइन। तो देखिए ये हमारा एक टेम्पलेट, इसको अगर हम बनाएं ताकि अभी देखिए हमारा जो डॉक्यूमेंट है ये है अनटाइटल्ड वन, तो इसको हम सेव कर लेंगे। इसके बाद जब भी हम इसको यूज़ करेंगे तो एज अ टेम्पलेट ये जो चीज़ें हमने लिखी है ये सेटिंग जो है ऑलरेडी वहाँ पे आएगी। तो एक टेम्पलेट को क्रिएट करने के लिए, सेव करने के लिए आप सिंपली फाइल में क्लिक करेंगे एंड देखिए लास्ट में आपको एक ऑप्शन यहाँ पे मिलता है templates का। तो फाइल में जाना है, देन टेम्पलेट में जाना है एंड सिंपली यहाँ पे सेव वाला जो ऑप्शन है इसमें आपने क्लिक करना है। तो आपको यहाँ पे टेम्पलेट यहाँ का जो डायलॉग बॉक्स है वो ओपन होगा और देखिए न्यू टेम्पलेट है, इसको जिस भी कैटेगरी में आपने यहाँ पे सेव करना चाहते हैं तो माई टेम्पलेट में ही हम इसको सेव करेंगे। एंड यहाँ पे मैं लिख देता हूँ माई टेम्पलेट। ये टेम्पलेट आप किसी भी नाम से यहाँ पे टेम्पलेट क्रिएट कर सकते हैं एंड सिंपली ओके हमने प्रेस किया। तो देखिए सिंपल सा है, ये हमारा जो टेम्पलेट है ये क्रिएट हो गया है। अब इस टेम्पलेट को अगर आप देखेंगे तो आपने दोबारा फाइल में क्लिक करना है, देन आपने टेम्पलेट में जाना है एंड यहाँ पे आपको ऑर्गेनाइज वाला एक ऑप्शन मिलेगा। तो देखिए ऑर्गेनाइज के अंदर यहाँ पे तो डॉक्यूमेंट वाला सेक्शन है जिसमें अनटाइटल्ड वन हमारे पास एक ही फ़िलहाल यहाँ पे डॉक्यूमेंट है। एंड माई टेम्पलेट में अगर आप डबल क्लिक करते हैं तो देखिए माई टेम्पलेट यहाँ पे लिखा हुआ है। तो यही हमारा टेम्पलेट है और इसमें भी अगर आपने इसको अपडेट करना है, मान लीजिए आपने कुछ और चेंजेज किए, देन आप फाइल में गए तो आप सिंपली अपडेट में क्लिक करेंगे तो अपडेट में आपका ये हो जाएगा। इसके अलावा अगर आपने टेम्पलेट को डिलीट करना हो, एडिट करना हो, सारे ऑप्शन आपको यहाँ से मिलेंगे। अब यहाँ पे एक ऑप्शन है जिसमें देखिए सिंपल सा है, जिसमें दिया हुआ है सेट एज डिफ़ॉल्ट टेम्पलेट, यानी कि डिफ़ॉल्ट टेम्पलेट अगर आपने इसने इसको बनाना है तो क्या होगा, जब भी आप ओपन ऑफिस राइटर को ओपन करेंगे तो ये जो टेम्पलेट है, ये जो डेटा है वो ऑलरेडी इसमें आएगा। तो इसको चलिए हम सेट एज डिफ़ॉल्ट टेम्पलेट कर लेते हैं। तो इसको हमने सेट एज डिफ़ॉल्ट टेम्पलेट यहाँ पे किया, इसको क्लोज़ कर दीजिए। तो अब देखिए जब भी हम फाइल में जाएंगे, न्यू में जाएंगे एंड न्यू टेक्स्ट डॉक्यूमेंट में जाएंगे तो देखिए यहाँ पे अनटाइटल्ड फोर यहाँ पे आ रहा है, लेकिन ऑलरेडी आपका जो डेटा है ये यहाँ पे लिखा हुआ है। और अगर आपने इसको हटाना है, आप चाहते हैं इसको आप बार बार यूज ना करें, तो सिंपली आप जाएंगे दोबारा फाइल में, देन आपने जाना है टेम्पलेट में एंड देन ऑर्गेनाइज में, एंड यहाँ पे देखिए आपके पास ऑप्शन यहाँ पे है। तो इसमें अगेन आप राइट क्लिक कीजिए तो रीसेट डिफ़ॉल्ट टेम्पलेट, डिफ़ॉल्ट को अगर आप हटाना चाहें या अगर आप अपडेट वगैरह करेंगे तब तो यहाँ पे सिंपल से इसके ऑप्शन है, अपडेट करना है, डिलीट करना है। और डिफ़ॉल्ट अगर आप हटाना चाहें तो आप रीसेट डिफ़ॉल्ट टेम्पलेट के अंदर टेक्स्ट डॉक्यूमेंट में सिंपली क्लिक करेंगे एंड देन आपने यहाँ पे क्लोज़ कर देना है। तो अब देखिए अगर मैं दोबारा यहाँ पे न्यू पे जाऊँ और टेक्स्ट डॉक्यूमेंट में जाऊँ तो यहाँ पे मेरा अब एक नया जो यहाँ पे फाइल है वो क्रिएट हुई है, इसमें टेम्पलेट नहीं है। तो चलिए इसी में हम यहाँ पे दोबारा अब देखते हैं कि कैसे हम यहाँ पे टेम्पलेट को यूज़ करते हैं। तो न्यू में जाइए and then templates and documents, and जो टेम्पलेट था वो हमारा यहाँ पे हमने क्रिएट किया था माई टेम्पलेट के अंदर। तो माई टेम्पलेट में क्लिक कीजिए, देन माई टेम्पलेट को सेलेक्ट करना है एंड सिंपली आपने ओपन पे क्लिक करना है। तो देखिए सिंपल सा है, जो हमने टेम्पलेट क्रिएट किया था उसी को अब हम यहाँ पे यूज़ करने वाले हैं। तो आई होप आपको यहाँ पे आया होगा कि कैसे हम एक एक एग्जिस्टिंग टेम्पलेट को ओपन करते हैं, कैसे क्रिएट करते हैं, अपडेट का ऑप्शन कहाँ पे आपको मिलेगा, अपडेट आप कैसे करेंगे। तो इसी के साथ हमारी ये वीडियो भी ख़त्म होती है, वीडियो नंबर फोर। और इस वीडियो के जो नोट्स हैं वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेंगे और पूरी जो प्लेलिस्ट है उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा। तो मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, वीडियो नंबर फाइव।